नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। दमदार दस सीधा विजय चौक से, क्योंकि आज होने जा रहा है शीतकालीन सत्र का आगाज, जिसमें वक्फ संशोधन बिल समेत 16 बिलों को इस सदन में पेश किया जा सकता है। हंगामेदार रहने के आसार हैं। तो वहीं इस संशोधन इस सदन के शीतकालीन सत्र से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या बोलते हैं, मीडिया से वो जब मुखातिब होंगे तो क्या संदेश आज पीएम देने जा रहे हैं देश को भी और विपक्ष को भी, इस पर सभी की निगाहें बनी रहेंगी। तो वहीं दूसरी तरफ देश में चर्चा का विषय है संभल, जहां हुए दंगे के दंगाइयों को अब कैसे पुलिस शांत कर रही है और कैसे एक एक को चिन्हित किया जा रहा है, कैसे उन्हें पकड़ा जा रहा है, कैसे माहौल को शांत किया जा रहा है, ये हम आपको बताएंगे। इसके साथ ही साथ अकोला में बवाल क्यों हो गया, इसकी जानकारी भी आपको देंगे। वहीं महाराष्ट्र से ही आज कैसे कोई बड़ी खबर निकलकर सामने आ सकती है, किसी भी वक्त भारतीय जनता पार्टी या महायुति सीएम फेस का उम्मीदवार का ऐलान कर सकती है, इस पर हमारी नजरें बनी रहेंगी। इसके अलावा आज वायनाड से प्रियंका गांधी चुनकर सदन पहुंच रही हैं, शपथ वो संसद की लेंगे, उन, उनका डेब्यू कैसा होने जा रहा है ये भी आपको बताएंगे। इन खबरों के अलावा आपको बताएंगे राज ठाकरे की पार्टी एमएनएस क्यों खतरे में है और झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार का 28 को शपथ ग्रहण होगा, इस पर भी हमारी नजर बनी रहेगी। लेकिन इस वक्त हम मौजूद हैं विजय चौक पर और ये मौजूदगी इस वजह से है क्योंकि संसद के शीतकालीन सत्र का आज आगाज होने जा रहा है और आज का ये जो शीतकालीन सत्र है ये महत्वपूर्ण इसलिए है कि सरकार के जो इम्पोर्टेंट बिल हैं सरकार इस सदन में लेकर आएगी। मेरे ठीक पीछे आप संसद भी देख रहे हैं और उसी संसद में पक्ष और विपक्ष आपस में एक दूसरे के साथ मुद्दों पर बहस करेंगे। हालांकि जो गुंजाइश है या फिर जिस तरीके की संभावनाएं हैं उसके मुताबिक वक्फ संशोधन बिल अगर सरकार की तरफ से लाया जाएगा तो हंगामेदार ये सदन हो सकता है, हंगामेदार सदन का सत्र हो सकता है। जेपीसी की बैठकों में आपने लगातार देखा था किस तरीके से सहमति बनाने की कोशिश की गई, लेकिन जेपीसी की बैठकों में भी लगातार हंगामा होता रहा है। तो संसद के शीतकालीन सत्र पर हमारी निगाहें बनी रहेंगी। जैसे ही संसद के शीतकालीन सत्र का आगाज होगा आपको सीधा तस्वीरें दिखाएंगे, पीएम क्या कहते हैं ये भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं संभल की खबर, जहां भारी बवाल हुआ, जहां के माहौल को खराब करने की कोशिश की गई। संभल पुलिस ने दंगाइयों पर एक्शन तेज कर दिया है। बड़ी खबर यह है कि संभल हिंसा में अब तक 24 लोगों को हिरासत में लिया जा चुका है, जिसमें दो महिलाएं भी शामिल हैं जो पुलिस पर पत्थरबाजी कर रही थी, उन्हें भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
संभल दंगाइयों पर NSA के तहत कार्रवाई की जा रही है, आरोपियों पर गैंगस्टर एक्ट लगाया जाएगा। तो वहीं संभल हिंसा में अब तक चार लोगों की मौत की भी खबर मिल रही है। पुलिस का कहना है कि इन चारों की मौत दंगाइयों की तरफ से हुई फायरिंग की वजह से हुई है। कल संभल में शाही जामा मस्जिद के सर्वे के दौरान उपद्रवियों की भीड़ ने पुलिस पर पथराव किया था, आगजनी की थी। जवाब में पुलिस ने आंसू गैस के गोले भी दागे थे, लाठीचार्ज करना पड़ा था। हिंसा के दौरान उपद्रवियों ने तीन कारों और आठ बाइकों को आग के हवाले कर दिया था। पुलिस पर जमकर पथराव हुआ, फायरिंग हुई और 20 से ज्यादा पुलिसकर्मी घायल हो गए थे। तो देखिए, संभल से बड़ी खबर इस वक्त ये मिल रही है कि हिंसा के बाद संभल पुलिस हाई अलर्ट पर है। चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। संभल में किसी भी बाहरी शख्स की एंट्री रोक दी गई है। इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया गया है ताकि किसी भी तरह से जो अफवाह है वो संभल में ना फैल पाए और संभल एक बार फिर तनावपूर्ण स्थिति से जूझता हुआ नजर ना आए। 25 नवंबर तक बारहवीं तक के सभी स्कूलों को बंद कर दिया गया है। वहीं प्रशासन ने 1 दिसंबर तक शहर में बाहरी लोगों की एंट्री पर बैन लगा दिया है। मस्जिद के आसपास के इलाकों को पूरी तरह से छावनी में बदल दिया गया है। इसके अलावा शाही जामा मस्जिद की तरफ जाने वाले सभी रास्तों को बैरिकेड कर दिया गया है। ड्रोन से इलाके की निगरानी रखी जा रही है। संभल में अभी क्या हाल है, पुलिस की क्या तैयारी है, आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं।
रविवार को संभल में जिस तरीके से शाही मस्जिद में सर्वे करने टीम आई, उनके ऊपर पथराव हुआ और यहाँ पर आगजनी हुई। इस वक्त हम संभल में शाही मस्जिद के बाहर मौजूद हैं और फिलहाल शाही मस्जिद पर भी किस तरीके से पथराव यहाँ पर किया गया, जो सर्वे करने वाली टीम यहाँ पर आई हुई थी, उसके सबूत अभी भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मस्जिद का जो बाहर का हिस्सा है, यहाँ पर अभी भी पत्थर लगातार यहाँ पर पड़े हुए हैं। ये आप जो स्पॉट देख रहे हैं, असल में जैसे ही कल सर्वे करने के लिए यहाँ पर टीम पहुंची, शाही मस्जिद के आसपास के जितने घर हैं, जितनी ऊंची इमारतें हैं, वहां से पथराव शुरू कर दिया गया और तीन गलियों से भीड़ जो है वो सैकड़ों लोग यहाँ पर अचानक से पहुंचे। इस गली से भीड़ यहाँ पर पहुंची, ऊपर से पथराव लगातार हो रहा था और दूसरी तरफ सामने वाली गली जो है यहां से भी भीड़ पहुंचती है और इस तीसरी गली से भी भीड़ इकट्ठा होके इस मस्जिद की तरफ बढ़ती है। यहां पर जितनी गाड़ियां खड़ी हुई थी उन गाड़ियों में आग लगा दी जाती है। फिलहाल आप देखेंगे यहां से वो गाड़ियां हटा ली गई हैं, लेकिन जिस तरीके से आग यहां पर लगाई गई, स्पॉट पर वो निशान यहां पर फिलहाल मौजूद हैं। इस पूरे मामले के अंदर पुलिस की कोशिश ये है कि जिन लोगों ने दंगा भड़काया, जिन लोगों ने फायरिंग की या जिन लोगों ने पथराव किया, उन सबको सीसीटीवी कैमरे की फुटेज से, मोबाइल फुटेज के हिसाब से पहचानने की कोशिश की जा रही है। लगभग 24 के आसपास जो दंगाई हैं उनको फिलहाल पुलिस ने हिरासत में लिया है। 24 से ज्यादा लोग बताए जा रहे हैं कि घायल हैं, 20 से ज्यादा पुलिसकर्मी, 4 अधिकारी जो है वो भी घायल हैं, कुछ को गोली लगी है और अब तक इस पूरे मामले के अंदर जिन लोगों की मौत हुई है, तीन लोगों को रात को ही दफन कर दिया गया था। शांतिपूर्ण फिलहाल इलाके के अंदर स्थिति बनी हुई है, पैदल मार्च किया जा रहा है। पुलिस की अगर आप मौजूदगी देखें तो स्पॉट पर न केवल डीआईजी बल्कि जो अलग अलग अधिकारी हैं वो लगातार न केवल पेट्रोलिंग कर रहे हैं, स्पॉट पर भी इस वक्त यहाँ पर पुलिस मौजूद है ताकि स्थिति पूरी तरीके से कंट्रोल में लाई जा सके। फिलहाल बताया जा रहा है कि सोमवार के दिन संभल के अंदर मार्केट वैसे बंद रहती है, लेकिन जो लोग अपनी दुकान खोलना चाहते हैं जरूरी सामान की, वो दुकान खोल सकते हैं। कुछ अलग अलग राजनीतिक पार्टियों के लोगों ने यहां पर आने की बात जो है वो कल कही है, लेकिन पुलिस की कोशिश है कि किसी भी तरीके से इस स्पॉट पर किसी राजनीतिक पार्टी के लोगों को ना आने दिया जाए ताकि इलाके में माहौल जो है वो शांत बना रहे। यहाँ पर आगे की तरफ देखेंगे तो पत्थर यहाँ पर अभी भी पत्थर यहाँ पर पड़े हुए हैं। इस तरफ भी कुछ बाइक और गाड़ियां जलाई गई थी, वो आप देख सकते हैं सड़क पर अभी भी यहाँ पर कालिक के निशान है। फिलहाल ऊपर अभी भी आप देखेंगे तो जब यहाँ पर दंगाई चढ़े हुए थे तो कुछ जूते चप्पल जो हैं वो भी ऊपर यहाँ पर पड़े हुए हैं, यानी कि चारों तरफ से इस मस्जिद पे जब सर्वे टीम यहाँ पर पहुंची हुई थी तो बवाल किया गया, पथराव किया गया और उसी को लेकर ये पूरी की पूरी हिंसा संभल के इलाके के अंदर फैली। इंटरनेट सेवा जो है वो पूरे संभल के अंदर बंद कर दी गई है, क्योंकि हमेशा देखा जाता है जब भी दंगा होता है तो सोशल मीडिया के माध्यम से दंगे को भड़काने की कोशिश की जाती है। इसी वजह से इंटरनेट सेवा फिलहाल बंद कर दी गई है। पुलिस की कोशिश ये है कि सीसीटीवी फुटेज के हिसाब से जो दंगाई हैं उनकी पहचान हो सके, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो सके। पुलिस ने पहले ही कहा है कि जिन लोगों ने दंगा भड़काया, जिन लोगों ने पथराव किया, इलाके के अंदर शांति की स्थिति को खराब किया, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ऐसी कार्रवाई की जाएगी कि उनके आ, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट कार्रवाई की जाएगी, इस तरीके से पुलिस ने कहा है। तो फिलहाल अगर आप स्पॉट की तस्वीरें देखें तो पुलिस की मौजूदगी यहां पर लगातार बनी हुई है और शांति इस वक्त इलाके के अंदर है, लोग अपने घरों के अंदर हैं। और ये भी बताया जा रहा है कि कुछ दंगाई ऐसे भी हैं जो इस हिंसा के बाद से गायब हैं, फरार हैं, उनकी तलाश इस वक्त लगातार की जा रही है ताकि जल्द से जल्द इस पूरे इलाके के अंदर शांति व्यवस्था कायम कर ली जाए। पेट्रोलिंग लगातार की जा रही है, मार्च की जा रही है और अपील की जा रही है कि किसी भी तरीके से किसी अफवाह पर विश्वास ना करें।
तो देखिए, पुलिस की कोशिश ये है कि पूरे इलाके में शांति बहाली इसी तरीके से कायम रहे। कल जिस तरीके का दंगा देखने को मिला था वो दंगे की तस्वीरें एक बार फिर से देखने को ना मिले और इसकी जिम्मेदारी खुद डीआईजी साहब ने संभाल रखी है। डीआईजी मुनिराज लगातार गलियों में पेट्रोलिंग कर रहे हैं, पुलिस चप्पे चप्पे पर तैनात है। डीआईजी का ये कहना है कि अब हालात सामान्य हैं और किसी भी प्रकार से तनाव नहीं है।
हालात किस तरीके के हैं संभल में? आप सुबह सुबह पेट्रोलिंग कर रहे हैं, कैसी सिचुएशन है फिलहाल?
अब सब एकदम नॉर्मल है। हम पूरी शहर का भ्रमण किया, कल रात में भी बहुत शांति से हर चीज़ हो गया है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अभी लोग भी घर से बाहर निकल के आ रहे हैं और मैं अभी पूरी इलाका में हमारा फोर्स से भी बात किया, कहीं कोई दिक्कत नहीं आई। हम सब नॉर्मल, हम इस पर प्रिकॉशनरी मेजर में सेक्टर स्कीम लागू करके रखा है। अभी लोग से हम अपील करेंगे, बात करते रहेंगे, नॉर्मलाइज होने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो शुरुआती जांच में जो कल यहाँ पर पथराव हुआ था, कितने पुलिसकर्मी घायल हैं और कितनी पब्लिक घायल है, ऐसा कुछ अभी तक जांच में आया है अभी फिलहाल कुछ?
देखिए, कल हमने जो बताया उतनी बीस लोग आसपास का घायल हुआ, उसके बाकी से मेडिकल रिपोर्ट आएगी, उसका भी किस तरह की इंजरी सब देखेंगे।
अभी डिटेंशन में आप लोग ले रहे हैं, अभी तक कुछ लोगों को डिटेन किया गया है?
हाँ, कुछ रिटर्न किया है, बीस के ऊपर लोग को डिटेन किया है, बाकी सब जांच हो रही है। ठीक।
मार्केट वगैरह खुलने के लिए, नॉर्मलाइज करने के लिए कोई बातचीत हो रही है लोगों से?
देखिए, आज मैंने पहले आपको बता चुका था, नॉर्मली ऑलरेडी आज का सोमवार के दिन संभल मार्केट बंद रहता है। उन लोग जो बाकी अपना अपना जो काम करना चाहते हैं उनको कोई दिक्कत नहीं, वो अपना काम करेंगे। हम तो उन लोग अपना कोई मामले तो सगे हो गए, कोई दिक्कत नहीं, वो लोग काम कर सकते हैं।
स्थिति फिलहाल जब से आप पेट्रोलिंग कर रहे हैं, लोग भी मिल रहे हैं, लोग पब्लिक बाहर निकल रही
सब नॉर्मल है, सब लोग भी निकल रहे हैं, पब्लिक मिल रहा है, पब्लिक से मिल के भी आ रहा हूँ, बात करके भी आ रहा हूँ।
है। सीसीटीवी फुटेज वगैरह भी आप लोग जांच करेंगे सीसीटीवी के जरिए ताकि पता लग सके जिन लोगों ने हंगामा किया या जिन लोगों ने इस तरह की शुरुआत।
देखिए, हमारे पास वीडियो है, ड्रोन का है, वीडियो है, सब चीज़ है, उसी के सब जांच होगी, बात का है। अभी तो पहले हमको नॉर्मलाइज करना शहर का। ठीक।
तो डीआईजी कह रहे हैं कि हालात पर पूरी तरीके से नियंत्रण पा लिया गया है। तो वहीं संभल के एसपी ने खुलासा किया है कि पुलिस पर हमला करने वालों में दो महिलाएं भी शामिल थीं। कंट्री मेड हथियार से पुलिस पर हमला किया गया है। महिलाओं से पूछताछ की जा रही है, पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर ये साजिश कैसे रची गई और एकाएक संभल का माहौल किसने बिगाड़ा और ये दंगा कैसे भड़का।
मोबाइल की जो इंटरनेट सर्विसेज हैं उनको सस्पेंड करने के लिए एक दिन के लिए मैंने डीएम साहब से रिक्वेस्ट किया था और शासन द्वारा वो रिक्वेस्ट अप्रूव कर दी गई है। तो एक दिन के लिए इंटरनेट सर्विसेज हैं वो बंद रहेगी। जब थाना नखासा क्षेत्र के अंदर डीएम साहब, मैं और डीआईजी साहब वगैरह सब लोग पेट्रोलिंग पे जब जा रहे थे और एरिया डोमिनेशन के लिए, तब दो महिलाओं द्वारा ऊपर से पथराव किया गया और एक तमंचे का फायर है कंट्री मेड वेपन का, वो छर्रा है, वो एकदम बिल्कुल पास से निकला और एक के पाँव में गोली लगा, मेरे पीआरओ के पाँव में गोली लगी। इट इज अनफॉर्चुनेट, लेकिन हर एक घर का सैनिटाइजेशन करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। बट ये बात सच है कि ये एक संवेदनशील जगह है और इस तरीके के जितने भी लोग हैं, अपराधी हैं, उनके खिलाफ धरपकड़ अभियान भी चलाया जाएगा और जो भी व्यक्ति इस तरीके के काम में संलिप्त है उन सब के खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई करके गैंगस्टर भी लगाएंगे इन सबके ऊपर। और आज की जो घटना में विभिन्न जो कार्रवाई के अंदर जो लोग सम्मिलित थे उन सबके खिलाफ NSA की कार्रवाई की जाएगी।
तो संभल में अब पुलिस की तैनाती है, चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात है। कल दंगा क्यों हुआ, इस दंगे में कितने दंगाई शामिल थे, ये पता लगाने के लिए पुलिस लगातार तलाशी अभियान चला रही है। सीसीटीवी की मदद से दंगाइयों की पहचान की जा रही है। जिन गलियों में कल दंगा भड़का था, आज उन्हीं गलियों में सन्नाटा पसरा हुआ है। पुलिस की कार्रवाई से डरकर लोग अपने अपने घरों को छोड़कर जा रहे हैं। गलियों में कैसे अब घरों में ताले लटके हुए हैं, संभल में कैसे अब शांति बहाली और कैसे सन्नाटा है पसरा, आपको दिखाते हैं मेरी सहयोगी अनामिका की एक रिपोर्ट।
इस समय हम संभल की उन्हीं गलियों में हैं जहां से पत्थरबाज आए थे मस्जिद की तरफ, और जो मस्जिद के आसपास के रहने वाले लोग हैं जो यहीं अक्सर रहते थे, उनकी आप अगर तस्वीरें देखिए तो वो धीरे-धीरे अपने घरों को छोड़ रहे हैं। परिवार के साथ सामान लेके इस समय अपने घरों को कुछ दिनों के लिए खाली करते हुए जा रहे हैं। आ, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? आप अपना घर क्यों छोड़ रहे हैं?
अरे हम तो अपनी नंद के घर जा रहे हैं।
आ, सामान लेके?
नहीं, बच्चे का सामान है।
बच्चे का सामान इतना सारा? क्या माहौल की वजह से जा रहे हैं या फिर चेकिंग की वजह से?
अरे बच्चे नहीं नहीं, हम ऐसे ही जा रहे हैं।
ऐसे ही जा रहे हैं।
हाँ।
वो आप ही के, हाँ, आप ही के साथ है वो?
जी जी।
देखिए, ऐसे केवल एक परिवार नहीं है जो अपना सामान पैक करके कुछ दिनों के लिए इन गलियों को यहाँ से छोड़ रहे हैं। दो कारण हो सकते हैं, या तो माहौल क्योंकि अभी पूरा बंद है, और दूसरा पहचान का डर क्योंकि ये वही घर थे जहाँ से पत्थर बरसाए गए। पुलिस अब एक एक कर को करके लोगों को घर से दबोच के उनकी पहचान करके उनको डिटेन कर रही है। ये कह दिया गया है कि NSA की कार्रवाई की जाएगी। ये डर अब लोगों को इतना सता रहा है कि धीरे-धीरे करके लोग अपने छोटे-छोटे बच्चों के साथ 3-4 दिन का सामान पैक करके, ज़्यादा नहीं, 2-3 हल्के छोटे-छोटे बैग लेके अपने घरों से निकल रहे हैं। संभल में जहां हिंसा हुई वहां से अब लोग अपने घरों को छोड़ के कुछ दिनों के लिए यहां से जा रहे हैं। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरी गली इस समय खाली हो चुकी है। आप देखिए सभी घरों में यहाँ पे धीरे-धीरे ताले लग रहे हैं। जो लोग सुबह से यहाँ बंद थे वो अब धीरे-धीरे अपना थोड़ा बहुत सामान पैक करके कुछ दिनों के लिए यहाँ से जा रहे हैं, क्योंकि एक-एक करके अब उन लोगों की पहचान हो रही है जिन्होंने या तो दंगाइयों की मदद की या दंगाइयों को अपने घरों में घुसाया, जिन्होंने छत से पत्थरबाजी की। क्या वो लोग स्थानीय निवासी थे? ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है क्योंकि घरों से भी पत्थरबाजी की गई। घरों की छतों में महिलाएं थीं जिन्होंने पत्थर, पुलिस पे पत्थर बरसाए, जिसमें कई पुलिस वाले चोटिल हुए। ये पूरी वो गली है जहां पे सबसे ज़्यादा पत्थरबाजी हुई थी, फायरिंग हुई थी। अब एक-एक करके देखिए जो ये घर है यहाँ से लोग जाने लगे हैं। एक और आपको ये घर दिखाएं तो इस घर का भी दरवाज़ा अब आपको बंद मिलेगा। हालांकि थोड़ी देर पहले जब हम यहाँ से रिपोर्टिंग कर रहे थे तो यहाँ पे लोग मौजूद थे, लेकिन चार चार के ग्रुप में लोग यहाँ से बाहर निकले हैं। एक ऐसा भी नहीं है कि एक साथ लोग यहाँ से गए हैं, धीरे धीरे करके, ताकि पुलिस को ये शक ना हो कि यहाँ से लोग जा रहे हैं।
अपने बच्चों को लेके अब कम से कम तीन से चार दिन का सामान पैक करके लोग यहाँ से अब जाने शुरू हो चुके हैं। डर है पुलिस की अब कार्रवाई का, NSA का डर है, क्योंकि ऐलान कर दिया गया है कि जिन लोगों ने दंगा किया, जिन लोगों ने पत्थरबाजी की, उन पे कार्रवाई होगी, NSA का एक्ट लगा के एक्शन लिया जाएगा।
तो एक तरफ संभल में पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया है, दंगाइयों को चुन चुन कर पकड़ा जा रहा है, इलाके में सन्नाटा पसरा हुआ है। तो अब संभल की इस घटना का शोर सियासत में भी सुनाई पड़ रहा है। अब इस पूरे मसले पर सियासत भी हो रही है। प्रियंका गांधी वायनाड से सांसद, उन्होंने योगी सरकार पर निशाना साधा और पूरी तरीके से इस दंगे के लिए योगी सरकार को जिम्मेदार ठहराया। प्रियंका गांधी ने कहा कि पूरा माहौल योगी सरकार की तरफ से खराब किया गया है, जानबूझकर माहौल खराब किया गया है, बिना दोनों पक्षों को सुने जल्दबाजी में प्रशासन ने हड़बड़ी में कार्रवाई की है, जिसका नतीजा है कि असंतोष फैला और मौके पर दंगा हो गया। सत्ता में बैठे लोग जब भेदभावपूर्ण तरीके से अत्याचार करने लगेंगे तो इंसाफ कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट को इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए, ये कहा है प्रियंका गांधी ने। तो अब देखिए संभल में जिस तरीके से दंगा भड़का, ये मामला है jama masjid में सर्वे का मामला और इस सर्वे को लेकर लगातार मुस्लिम पक्ष के जो लोग हैं वो विरोध जता रहे थे। बार बार ये कहा जा रहा था कि अगर jama masjid में सर्वे होता है तो माहौल खराब होगा और जैसे ही सर्वे करने के लिए टीम पहुंची वैसे ही माहौल खराब होना शुरू हुआ और देखते ही देखते कल शाम तक संभल में दंगा भड़क उठा और उस दंगे का आलम यह है कि अब इस पर जमकर सियासत भी होने लगी है। अब आइए आगे बढ़ते हैं, संभल के बाद महाराष्ट्र की बात कर लेते हैं, जहां महायुति को बहुमत के बाद अब कौन होगा महाराष्ट्र का अगला मुख्यमंत्री, इसको लेकर लगातार जो माथापच्ची है वो शुरू हो गई है, लगातार नामों पर चर्चा शुरू हो गई है। देवेंद्र फडणवीस क्या महाराष्ट्र की कमान संभालने जा रहे हैं, ये सबसे बड़ा सवाल महाराष्ट्र से निकलकर सामने आ रहा है। महाराष्ट्र में 26 नवंबर यानी कल तक सरकार गठन की डेडलाइन है और आज किसी भी वक्त महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री का ऐलान हो सकता है। तीनों दलों के बीच मंथन के बाद सीएम के नाम का ऐलान किया जाएगा। सीएम पद की रेस में देवेंद्र फडणवीस का नाम सबसे आगे है। एकनाथ शिंदे कैंप भी सीएम पद को लेकर लगातार दावा ठोक रहा है। तीनों दलों की मीटिंग के बाद सीएम का नाम तय हो जाएगा। सूत्रों के हवाले से ये खबर मिल रही है कि देवेंद्र फडणवीस का मुख्यमंत्री बनना तय हो गया है। आज ही फडणवीस, शिंदे और अजीत पवार दिल्ली के लिए रवाना होंगे और दिल्ली में मुख्यमंत्री के नाम पर मुहर लग जाएगी। लेकिन ये तय माना जा रहा है जिस तरीके का बहुमत महायुति को मिला और जिस तरीके से बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी, उसके बाद ये तय माना जा रहा है कि इस बार मुख्यमंत्री बीजेपी का होगा, देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री होंगे। हालांकि शिंदे गुट भी लगातार अपना दावा ठोक रहा है, लेकिन लगभग लगभग ये तय समझा जा रहा है कि देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र के अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं। सबकी नजर इस वक्त इसी बात पर टिकी हुई है कि मुख्यमंत्री कौन होगा महाराष्ट्र का अगला। बीजेपी कैंप से सीएम पद की रेस में सबसे आगे देवेंद्र फडणवीस है, तो वहीं शिवसेना शिंदे की तरफ से मुख्यमंत्री पद के लिए एकनाथ शिंदे भी दावा ठोक रहे हैं। वहीं महायुति में अजीत पवार फडणवीस के नाम पर राजी हो गए हैं। सीएम एकनाथ शिंदे का बयान भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने ये क्लियर किया है कि पहले से कुछ भी तय नहीं था, नए सीएम पर आखिरी मुहर दिल्ली में लगेगी।
ऐसा कोई भी हमारा तय नहीं हुआ है। तीनों पार्टी बैठेंगे, हमारे वरिष्ठ जो है प्रधानमंत्री जी है, मोदी जी है, अमित भाई है, नड्डा जी है, और सब हमारे जो तीनों पार्टी के प्रमुख लोग हैं, हम बैठेंगे और उसके ऊपर जैसे हम चुनाव लड़े साथ में एकजुट होकर, वैसे ही उसके ऊपर भी फैसला है।
अब देखिए, तीनों ही जो नेता हैं महायुति में शामिल, ये तीनों ही नेता लगातार ये कह रहे हैं कि पहले से कुछ तय नहीं किया गया है, सबकी रजामंदी के साथ आज दिल्ली से मुख्यमंत्री के चेहरे पर मुहर लग जाएगी। लेकिन सियासत के जानकार और जिस तरीके से तीनों कैंप से खबर निकलकर सामने आ रही है, उसके मुताबिक देवेंद्र फडणवीस का महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनना लगभग तय समझा जा रहा है। लेकिन सरकार का फॉर्मूला क्या होगा? महायुति की सरकार का चेहरा अगर देवेंद्र फडणवीस बन भी जाते हैं तो इस सरकार का चेहरा कैसा होगा, आइए ये आपको बताते हैं इसका क्या सियासी फॉर्मूला है। तो सीएम के साथ एक बार फिर से दो डेप्यूटी सीएम बनाए जा सकते हैं। देवेंद्र फडणवीस सीएम पद की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं। एकनाथ शिंदे और अजीत पवार को डिप्टी सीएम बनाया जा सकता है। एनसीपी विधायक दल की बैठक में अजीत पवार को नेता चुना गया है। सूत्रों के मुताबिक एनसीपी देवेंद्र फडणवीस के नाम पर राजी हो गई है। मीटिंग के बाद देवेंद्र फडणवीस के नाम को सपोर्ट अजीत पवार ने कर दिया है। तो फॉर्मूला वही होगा जो पिछली सरकार का है, लेकिन इस बार सत्ता की कमान देवेंद्र फडणवीस के हाथ में हो सकती है। देवेंद्र फडणवीस इस बार महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन सकते हैं।